नमस्कार दोस्तों, आज के इस Current Affair सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम 14 मार्च की इंपॉर्टेंट Current Affair इवेंट को चर्चा करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इस सेशन के पॉइंट्स जिनको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मीथेन शमन के लिए मेथनोट्रॉपिक बैक्टीरिया, भारत में परमाणु ऊर्जा संयंत्र। नेक्स्ट एनसीआरबी का पैंतीसवां स्थापना दिवस। नेक्स्ट अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020। उसके बाद देश के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट, बंगाल में चेक पोस्ट व्यवस्था समाप्त। उस, उसके बाद योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2020 टूर्नामेंट। तो चलिए शुरू करते हैं पहले मीथेन शमन के लिए methanotrophic bacteria, methanotrophic bacteria for methane mitigation. तो ये हाल ही में न्यूज़ में रहा है। तो हाल ही में पुणे स्थित अगोरकर अनुसंधान संस्थान एआरआई के वैज्ञानिकों ने मेथनोट्रॉप्स मीथेन उपयोग करने वाले बैक्टीरिया के अलग के 45 अलग-अलग उपभेदों को समृद्ध, पृथक और संवर्धित किया है और पहली स्वदेशी मेथनोट्रॉपिक संस्कृति बनाई है। तो इन्होंने क्या किया है, एआरआई ने मेथनोट्रॉपिक संस्कृति का निर्माण किया है, इनको समृद्ध, पृथक और संवर्धित करके। एआरआई साइंस एंड टेक्नोलॉजी विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक स्वायत्त संस्थान है। एआरआई की full form Agharkar research institute है। नेक्स्ट अगर हम बात करें nuclear power plant in India, Bharat में परमाणु ऊर्जा संयंत्र। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल ही में विभिन्न परमाणु संयंत्र से संबंधित विवरण प्रदान किए, डिटेल प्रदान किए हैं। तो वर्तमान में 22 ऑपरेटिंग परमाणु ऊर्जा रिएक्टर हैं। तो 22 ऑपरेटिंग परमाणु ऊर्जा रिएक्टर हैं जो वर्तमान में इंडिया में किसी न किसी रूप से काम कर रहे हैं, जिसमें स्थापित क्षमता, तो इनकी क्षमता कितनी है, 6780 मेगावाट इलेक्ट्रिक है। इन, इन 18 रिएक्टरों में दबाव वाले भारी जल रिएक्टर हैं और 4 लाइट वाटर रिएक्टर हैं, जिनको एल डब्ल्यू आर आर के नाम से जाना जाता है। भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम स्वतंत्रता के समय के आसपास होमी जे भाभा के नेतृत्व में शुरू किया गया था। तो भारत में परमाणु ऊर्जा से संबंधित कार्यक्रम सबसे पहले होमी जहांगीर भाभा ने शुरू किया था। Next thirty fifth, thirty fifth inception day of NCRB, NCRB का पैंतीसवां स्थापना दिवस। तो हाल ही में ये न्यूज़ में रहा है। तो हाल ही में राष्ट्रीय अपराध record bureau, national crime record bureau, अपराध मल्टी एजेंसी सेंटर और राष्ट्रीय साइबर अपराध प्रशिक्षण केंद्र के पैंतीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर यह शुरू किया गया है। तो हाल ही में ये क्राइम मल्टी एजेंसी सेंटर और national cyber crime training centre, इन दोनों की शुरुआत हाल ही में एनसीआरबी के स्थापना दिवस पर की गई है। अगर हम क्राइम मल्टी एजेंसी सेंटर या क्राइम मैक की बात करें तो यह जघन्य अपराध और अंतर राज्य समन्वय से संबंधित अन्य मुद्दों पर जानकारी साझा करने के लिए शुरू किया गया है। और national cyber crime training centre NCTC police अधिकारियों, न्यायाधीशों, अभिजो अभियोजकों और अन्य हितधारकों के लिए बड़े पैमाने पर साइबर अपराध जांच पर पेशेवर गुणवत्ता वाली ई लर्निंग, इंटरनेट लर्निंग सेवाओं के लिए एनसीटीसी की शुरुआत की गई है।
बात करें NCRB national crime record bureau की तो यह अपराध और अपराधियों पर सूचनाओं के भंडार के रूप में कार्य करने के लिए एनसीआरबी को 1986 1986 में स्थापित किया गया था, ताकि अपराधियों को अपराध से जोड़ने में जांचकर्ताओं की सहायता की जा सके। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। यह राष्ट्रीय पुलिस आयोग 1977 से 1981 और एमएचए की टास्क फोर्स 1985 की सिफारिशों के आधार पर स्थापित किया गया था। इसका गठन समन्वय निदेशालय और पुलिस कंप्यूटर डीसीपीसी, सीबीआई की अंतर्राज्यीय अपराधियों डेटा शाखा, सीबीआई के केंद्रीय फिंगर प्रिंट ब्यूरो और बीपीआर और डी की सांख्यिकी शाखा के विलय से किया गया था। NCRB crime in India report के माध्यम से देश भर में अपराध के वार्षिक व्यापक आंकड़े पेश करता है। तो देश भर में जितने भी वार्षिक व्यापक आंकड़े होते हैं, ये एनसीआरबी पेश करता है। उन्नीस सौ तिरपन से प्रकाशित होने के कारण यह रिपोर्ट देश भर में कानून और व्यवस्था की स्थिति को समझने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण के रूप में कार्य करती है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020, तो हाल ही में इसकी घोषणा की गई है। छठे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर मुख्य समारोह 21 जून 2020 को लद्दाख की राजधानी लेह में होगा और इसका नेतृत्व प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी करेंगे। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 के लिए सीआईआई तथा फिक्की जैसी औद्योगिक संस्था, सीबीएसई, यूजीसी, एनसीईआरटी जैसी शैक्षणिक संस्थान और अन्य हितधारकों ने कार्यक्रम तैयार किए हैं। नेक्स्ट, देश के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट, तो हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एशियाई एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा देश के नौ हवाई अड्डों को उनकी बेहतरीन सेवा गुणवत्ता के लिए इस साल विभिन्न श्रेणियों में दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डों के पुरस्कार के लिए चुना गया है। चार करोड़ या इससे ज़्यादा यात्रियों की सालाना आवाजाही वाले हवाई अड्डों की श्रेणी में एशिया प्रांत क्षेत्र के लिए मुंबई और दिल्ली को क्रमशः पहला और दूसरा स्थान दिया गया है। तो मुंबई और दिल्ली को चार करोड़ या इससे ज़्यादा यात्रियों की सालाना आवाजाही के लिए पहला और दूसरा स्थान दिया गया है। डेढ़ ला डेढ़ से ढाई करोड़ यात्रियों की श्रेणी में हैदराबाद को दूसरा स्थान मिला है। इसके बाद बात करें पचास लाख से डेढ़ लाख यात्रियों की श्रेणी में लखनऊ हवाई अड्डे को पहला और कोची हवाई अड्डे को दूसरा स्थान रहा है। वहीं बीस से पचास लाख यात्रियों की श्रेणी में चंडीगढ़ हवाई अड्डा पहला, मैंगलोर हवाई अड्डा तीसरे और त्रिवेंद्रम हवाई अड्डा सातवें स्थान पर रहा है। सभी क्षेत्रों में सर्वश्रेष्ठ माहौल एवं पारिस्थितिकी के लिए 20 से 50 लाख की श्रेणी में चंडीगढ़, 50 लाख से डेढ़ करोड़ यात्रियों की श्रेणी में लखनऊ, डेढ़ करोड़ से ढाई करोड़ यात्रियों की श्रेणी में हैदराबाद और ढाई करोड़ से चार करोड़ की या, यात्रियों की श्रेणी में बेंगलुरु हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है।
सर्वश्रेष्ठ ग्राहक सेवा के लिए तीन श्रेणियों में देश के हवाई अड्डे पहले स्थान पर रहे हैं। 20 लाख से 50 लाख यात्री क्षमता की श्रेणी में चंडीगढ़ 50 से डेढ़ लाख यात्री क्षमता में लखनऊ, ढाई से चार करोड़ यात्री क्षमता में बेंगलुरु को चुना गया है। सर्वश्रेष्ठ बुनियादी ढांचा एवं सुविधा के पुरस्कार के लिए अपनी अपनी श्रेणियों में इन्हीं तीन हवाई अड्डों को पहला स्थान दिया गया है। बेंगलुरु हवाई अड्डे को यहाँ आने जाने वाले यात्री अनुभव के लिए किसी भी श्रेणी में दुनिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा घोषित किया गया है। बंगाल में चेक पोस्ट व्यवस्था समाप्त। तो बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कृषकों के हित में एक फैसला लेते हुए यह कृषि उत्पादों की निर्बाध आवाजाही के लिए एक अप्रैल से राज्य के सभी 109 चेक पोस्ट को हटाने का फैसला लिया है। इससे कृषि उत्पादों से लदे वाहनों को अब चेक पोस्ट पर घंटों घंटों नहीं रुकना पड़ेगा। एक अप्रैल से कृषि उत्पादों के लिए राज्य के सभी 109 चेक पोस्ट को हटा लिया जाएगा। इस फैसले से राज्य सरकार को करीब 200 करोड़ रुपए का राजस्व नुकसान होगा, लेकिन लोगों के हित में उन्होंने यह फैसला लिया है। इसके बाद अगर हम बात करें दुर्लभ सफ़ेद जिराफ तो साल 2017 के खबरों में एक मादा जिराफ और उसके बच्चे की तस्वीरें छाई हुई थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि दोनों का रंग आम जिराफ की तरह ब्राउन नहीं, बल्कि एकदम सफ़ेद था। साथ ही उनके शरीर पर आम जिराफ की तरह पैटर्न भी नहीं थे। ये दुनिया के दुर्लभ सफ़ेद जिराफ थे, जो केन्या के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में साल 2016 में देखे गए थे। लेकिन अब शिकारियों ने इन दुर्लभ जिराफ को मार दिया है। अब दुनिया में सफ़ेद रंग का सिर्फ़ एक ही जिराफ रह गया है। रिपोर्ट के मुताबिक रेंजर्स को उत्तरी पूर्वी केन्या में गरिस काउंटी के एक गाँव में मादा और उसके बच्चे का शव मिला है। फ़िलहाल तीसरा जिराफ ज़िंदा है और अब माना जा रहा है कि वह दुनिया का इकलौता सफ़ेद जिराफ है। अफ्रीका वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के मुताबिक पिछले 30 वर्षों में जिराफ की जनसंख्या 40 प्रतिशत तक घट गई है, क्योंकि शिकारी मांस और चमड़े के लिए उन्हें मौत के घाट उतार देते हैं। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आईयूसीएन के मुताबिक साल उन्नीस सौ पचासी में जिराफ की जनसंख्या एक लाख पचपन हज़ार थी, जो 2015 में घटकर सत्तानवे हज़ार रह गई है। मामले की जाँच जारी है, लेकिन अब तक शिकारियों की पहचान नहीं हुई है और यह भी साफ़ नहीं हुआ है कि आखिर उन्होंने इन जिराफ की जान क्यों ली। Next, Yonex Sunrise India Open tournament 2020। तो भारतीय बैडमिंटन संघ बी ए आई ने कहा है कि India Open super 500 tournament novel corona virus के संक्रमण के खतरे को देखते हुए दर्शकों की गैर मौजूद गैर मौजूदगी में खेला जाएगा। कोविड 19 के संक्रमण के कारण इस चार लाख डॉलर इनामी टूर्नामेंट पर खतरा मंडरा रहा है कि टोक्यो ओलंपिक क्वालिफिकेशन का अहम टूर्नामेंट है। योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2020 का आयोजन पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार 24 से 29 मार्च तक होगा। इंडिया ओपन पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम के केडी जाधव हॉल में होगा, लेकिन सभी की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए इस बार किसी दर्शक को आने की अनुमति नहीं देने का फैसला किया है।
इसके बाद में अगर हम बात करें बंगाली अभिनेता संतु मुखोपाध्याय का निधन, तो हाल ही में ये पी I N रहे हैं, पर्सन इन न्यूज रहे हैं। वयोवृद्ध बंगाली अभिनेता संधु संतु मुखोपाध्याय का निधन 11 मार्च को दक्षिण कोलकाता में हुआ है। उन्होंने संसार सिमाटे, भालोबासा भालोबासा जैसी फिल्मों में उनके काम के लिए जाना जाता है। Next, India offered 600 tons to of rice to flood victims of Madagascar. तो भारत ने मेडागास्कर के बाढ़ पीड़ितों के लिए 600 टन के चावल की पेशकश की है। भारत ने मेडागास्कर के बाढ़ पीड़ितों को 600 टन की चावल की पेशकश की है। भारतीय नौसैनिक का जहाज आईएनएस शार्दुल राहत सामग्री लेकर आया और मेडागास्कर के पोर्ट एंटी सेरेना पहुंचा है। यह राहत सामग्री की दूसरी डिलीवरी राजदूत अभय कुमार द्वारा मेडागास्कर के विदेश मंत्री तेहिंद्र जेनेरिवलो जेबाज ओबा लिवा को सौंपी गई। चावल की इन लोगों को वितरित किया गया है जो चक्रवात डायने से प्रभावित हुए हैं। तो हाल ही में कौन सा चक्रवात आया है मेडागास्कर में? डायने, जो कि जनवरी 2020 के महीने में मेडागास्कर के तट से टकराया था। मेडागास्कर की बात करें तो इसके प्रेसिडेंट कौन है? एंड्री रोजोइलिना। प्रधानमंत्री कौन है? क्रिस्टिने तनसे नत्से। और यहाँ की मुद्रा है मालागासी आरी एमजीए। और यहाँ की राजधानी एंटानानारिवो। और इसकी आधिकारिक राजधानी कौन सी है? मालागासी फ्रेंच। नेक्स्ट अगर हम बात करें animal protection index India ranks second, तो पशु संरक्षण सूचकांक में भारत दूसरे स्थान पर रहा है। विश्व पशु संरक्षण सूचकांक 2020 को विश्व पशु संरक्षण एक अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण चैरिटी द्वारा जारी किया गया है और भारत को दूसरे स्थान पर रखा गया है। Thank you. Video देखने के लिए धन्यवाद। अधिक जानकारी के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल AKGs academy को ज्वाइन करें। Thank you.